हेलो फ्रेंड वेल्कम बैक वेखे चैनल आज मैं आपके बताउंगी यह जो हमारा रेडिमेंट सूट स्लीव से इसे हमने इस तरह से खोल की रख दिया है डबल में ही है जह हमारा दोनों तरफ सिल्फ से इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे यह हमें टाइट हो रहा था तो इससे हम कट करके दूसरा स्लिव्स बनाना है इसे डिजाइन लुक पाइस भी अच्छा है और मतलब जो फिटिंग ही वो भी अच्छे सा है तो इके सामने से हमें इससे इस तरह से ब्राबर कर लेना है इसकी जो चोड़ाई है वो मैं लूँगी टू इंच आप थ्रेंच भी ले सकते हैं अगर आप वो चोड़ी चाहिए तो पर यहां में टू इंच ही लूँगी इस तरह से हम टू टू इंच पर निसान लगा लेंगे और इसकी इलकी मदद से हम ब्राबर इस तरह लेकिर खीच लेंगे इसकी बाद इसकी हम करेंगे कटिंग अब इन सभी पट्टी को हम जोड लेंगे नीचे से बराबर कर लेते हैं कि यह हमने करकर लिए ब्राबर इन सभी पट्टी को हम इस तरह से च्वाइन कर लेते हैं एक दूसरे से मैंने सभी जो पट्टियां है उसे मैंने इस तरह से जॉइन कर लिए इसके बाद इससे हमें जो हमारा जॉइंट है वो अंदर होना चाहिए इससे हम ऐसे डबल करके एक सिलाई लगा लेंगे किनारे पर कि यह मैंने पूरे पट्टी पे इस तरह से सिलाई लगा लिए अब इस पर हमें बनाना है चुननट यह देखें यहां पर अब छोटे-छोटे प्लेट डालिए इस तरह से प्लेट डालेंगे पूरे पट्टी पे इस तरह हमारा जो पट्टी इसमें पूरे में इस तरह से बनके रेडी हो गया उसके बाद हमें लेना है स्लिव यह दिए यह हमारा सूट है डेडिमेंट सूट है यह अब यहां पर हमें इससे अटेच करना है तो पहले क्या करेंगे नीचे से हम थोड़ा से खोल लेंगे इस तरह से उसके बाद हमें नीचे से ही लेना है हमें आर्मोन के तरफ से लेके हमसे लाई कर लेंगे यह हमारी जॉइंट हो गई यह यह देखिए इसके बाद हमें ऊपर एक सिलाही लगानी है जो हमारा कपड़ा है उसे हम ऊपर कि तरह पही रखेंगे और ऊपर से लगाएंगे इस तरह मैंने पूरे अर्मों प्रेम एने इस तरह सिलाही लगा ली इस तरह आपको दूसरे दुजेक्व इतेच्च कर लेना है इधर भी आपको उसी तरह टेज़ कर लेंगे और ये देखे मैंने ये दोनों तरफ लगा लिया उसके पर जो हमारा फिटिंग का था निसान जो फिटिंग का था बस वहाँ से हमें इसे फिटिंग दे देनी है तो इस तरह से आपको जो सिल्वस का लुक है वो चेंज हो जाएगा और फिटिंग भी आ जाएगा दोस्तों वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें सेर्ज करें सब्सक्राइब करें थांक यू